आपने देखा होगा कुछ लोग नीद में बोलते हैं, इसे हम sleep talking कहते हैं आखे रिया होता क्यों है? चली समझते हैं Normally जब भी हम सोते हैं, हमारी sleep को चार stages में divide किया गया है पहली तीन stages होती है NREM sleep, यानी Non Rapid Eye Movement sleep Stage 1 होती है Awake or Light Sleep Stage 2 होती है Moderate Sleep Stage 3 होती है Deep Sleep इसके बाद आती है Stage 4 यानी REM sleep इस stage में सपने आते हैं और हमारी आखे बहुत तेजी से move करते हैं इसलिए इसे कहा जाता है Rapid Eye Movement Sleep Approximately हम 4-7 गंटा NREM sleep में देते हैं और 1,5-2 गंटे REM sleep में देते हैं अब किसी भी stage के बीच में या REM sleep के बीच में हमें सपने आते हैं Normally जब भी आपको सपने आते हैं हमारा brain motor activity को बंद कर देता है ताकि हाथ और पेर का movement ना इसके लिए कुछ neurotransmitters release होते हैं brain में लेकिन जब कभी इन neurotransmitter में fault होता है तो हम movement कर लेते हैं जैसे हमारे face में expression आएंगे और हमारी vocal cords भी move कर दियें जिससे हम बोल लेते हैं Generally sleep talking का connection excessive tension और stress से किया गया है इसके अलावा excessive alcohol intake, excessive caffeine और सोने से पहले बहुत ज़्यादा phone इस्तमाल करने से किया गया है